हेलो नमस्कार, सभी साथियों का स्वागत। तो काफ़ी सारे साथियों के कमेंट्स आ रहे थे बार बार कि जयपुर का वर्तमान मानचित्र क्या होगा, जिसमें वर्तमान स्थिति में अपन बात करें तो जयपुर में टोटल चार जिले हैं वो नए बनाए गए हैं। कहने का मतलब है अभी जो जयपुर की स्थिति अपन सोचें तो इसका मतलब वहाँ पर चार जिले नए बने हैं। पहले केवल एक जयपुर था, अब जयपुर में से चार जिले निकले हैं। तो इसका मतलब काफ़ी सारे साथियों के दिमाग में एक ही कंफ्यूजन है कि अब मान लो जयपुर के चार जिले बने हैं, लेकिन अब राजस्थान की राजधानी कौन सी होगी। तो बिल्कुल ये सारे के सारे कंफ्यूजन अपन इस वीडियो में क्लियर कर देंगे। तो सबसे पहले चलते हैं, वीडियो को शुरुआत करते हैं। अब साथियों मैं आपको बताऊं कि जयपुर में चार जिले नए कौन-कौन से बने। सबसे पहला जिले की अगर मैं बात करूं तो जयपुर में नया जिला बना है दूदू। कहने का मतलब है उसका क्षेत्रफल या उसका मैप किस प्रकार होगा। देखो जयपुर में आपके दूदू की स्थिति इस प्रकार है। तो कहने का मतलब है ये जो आपके क्षेत्रफल है वो किसका हो सकता है, ये क्षेत्रफल हो, आपके होगा दूदू का। कहने का मतलब है दूदू अभी वर्तमान स्थिति में नया जिला बना है। इसके बाद में काफ़ी सारे साथियों के दिमाग में एक और कंफ्यूजन था कि चलो मान लिया जिला तो बन गया, लेकिन पड़ोस वाले जिले के क्षेत्रफल में कुछ फेरबदल होगा क्या? बिल्कुल हो सकता है। नया जिला जब भी बनेगा उसका क्षेत्रफल, उसका क्राइटेरिया अगर कम होगा तो बिल्कुल पड़ोस वाले जिले के कुछ तहसील या कुछ गांव उस जिले में मिलाया जा सकता है। इसके बाद में पहला जिला कौन सा बना, दूदू बना। उसके बाद में सेकंड अगर मैं जिले की बात करूं जयपुर के, तो सेकंड जिला बना आपके कोटपुतली। कहने का मतलब है कुछ क्षेत्रफल आपके जयपुर का लिया गया है, तो कोटपुतली का आपके ये जो क्षेत्रफल है वो सबसे ऊपर की तरफ है। ये तो दो आपके हो गए। अब इसके बाद में तीन नंबर पे है जयपुर उत्तर और आपके चार नंबर पे है जयपुर दक्षिण। तो इसका मतलब जयपुर उत्तर और जयपुर दक्षिण का क्षेत्रफल किस प्रकार होगा या कहां पर होगा क्षेत्रफल, उसके बारे में भी अपन बात करेंगे। कहने का मतलब है ऊपर जो आपके कोटपुतली जो जिला बना है उसका क्षेत्रफल केवल कोटपुतली क्षेत्रफल जितना नहीं रहेगा, क्योंकि उसमें कुछ एक क्षेत्रफल है वो जयपुर के दूसरे क्षेत्र का भी मिलाया जाएगा। फिर इसमें दूदू में भी कुछ क्षेत्रफल यहाँ पे भी मिलाया जाएगा। इसका मतलब बाद में अपन अगर बात करें तो ये आपका यहाँ का जो क्षेत्रफल है ये तो हो जाएगा आपके जयपुर उत्तर का। कहने का मतलब है ये आपके जयपुर उत्तर का क्षेत्रफल हो जाएगा और ये आपके सीमा हो जाएगी जयपुर दक्षिण की। तो कहने का मतलब है जयपुर को आपके तोड़कर चार जिले बनाए गए हैं, वो इस प्रकार बनेंगे। ऊपर और ऊपर कौन सा जिला बनेगा? कोटपुतली, फिर आपके दूसरी तरफ नीचे की तरफ बनेगा दूदू, और ऊपर की तरफ जयपुर उत्तर और नीचे की तरफ जयपुर दक्षिण। अब आपके दिमाग में एक सवाल दिमाग में आ रहा है कि जयपुर, चलो मान लिया चार जिले बना दिए, लेकिन अब नए राजस्थान की राजधानी कौन सी होगी? क्योंकि जयपुर वर्तमान में खुद का अस्तित्व है नहीं अब, लेकिन अपन बात करें तो जयपुर एक तो उत्तर है, जयपुर दक्षिण है और दूदू है और कोटपुतली है, चार जिले बनाए गए हैं। अब आपके हिसाब से नए राजस्थान की राजधानी कौन सी हो सकती है? जरूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो जब भी आएगा बिल्कुल सौ प्रतिशत एनालिसिस के साथ आएगा, ताकि अपना ये कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं और ये अपन कंफर्म कह सकते हैं, कोई भी डाटा मिलेगा उस बेस पे कि जयपुर की जो आपके चार जिला होने के पश्चात राजस्थान की राजधानी कौन सी होगी। फिर भी अगर आपके दिमाग में कोई भी किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो जब भी आएगा तब आपका शत प्रतिशत डाउट क्लियर करने की कोशिश रहेगी।